बड़ी ख़बर आपको बता दें इरान ने का है कि वो किर्मान में हुए आतन की हमले का जवाब जल्दी देगा। इरान ने इस हमले के लिए इसरेल और अमेरिका को दोश्टी छेराया है। इस हमले की जम्मधारी ISIS ने लिए हैं। किर्मान में आत्मगाती धमाके हुए थे जिसमें मरने वालों की तादाद एक क्यान में पहुँच चुकी है। इरान ने कहा कि वो इस हमले के लिए जम्मदार ताक्तों को छोड़ेगा नहीं। तो आपको बता दें कि किस तरीके से किर्मान की ओर से ये पूरा बयान सामने आया। अब इरान ने अब तक जो भी धमकी दी उसे इसरेल और अमेरिका बहुत जादा परेशान है। यमन का मिलीशिया हूती अब इरान की इसी इरादे को पूरा करना चाहता है। पूती में द्रोहियों ने अमेरिका से कह दिया है कि अगला हमला बहुत खतरनाक होगा। वह अमेरिका कैसे बचेगा इसके लिए वो भारत के कमांडो ओपरेशन से बहुत कुछ सीख सकता है। ये हो वीडियो है जिसे देखकर बाइडन हिम्मत जोटा सकते हैं। ये वो वीडियो है जो अमेरिका का डर खत्म कर सकता है। ये वो वीडियो है जिसे देखकर भारत पूरी दुनिया के सामने मिसाल बन गया है। ये वो वीडियो है जिसे देखकर अमेरिका के मशूर सील कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से सीख सकते हैं। देखिए कैसे भारतिय नेवी के कमांडो एक अगवा हुए जहाज की तरफ बढ़े कमांडो जहाज पर सबार होते हैं और चारों तरफ फैल जाते हैं एक एक कोने की तलाशी लिजाती है जहाज पर कज़ा करने वालों को ललकारा जाता है और फिर ऑपरेशन जीत लिया जाता है पूरी खबर ये है कि भारती नौसेना के मारकोस कमांडो ने सिर्फ दो घंटे के अंदर एक कारगो जहाज को मुसीबत से बचा लिया मारकोस यानी मरीन कमांडो इस फोर्स ने सोमालिया के समुद्री लुटेरों में दहशत पैदा करती भारत के इस कमांडो टीम ने ऐसा ओपरेशन चलाया कि समुद्री लुटेरे भाग खड़े हुए और कारगो जहाज पर बंधक बनाये गए 21 लोग छोड़ा लिये गए इस कमांडो ओपरेशन में भारती नौसेना ने उत्तरी अरब सागर में लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप एमवी लीला शिप को बचा कर दिखाया है इस कमांडो ऐक्षन में इंडियन नेवी के स्पेशल समुद्री कमांडो फोर्स मार्कोस पूरी दुनिया को बता रही है कि समंदर में दुश्मनों से कैसे लड़ा जाता है ये जान की बाजी लगाने जैसा है, दुश्मन की गोलियों का सामना करने जैसा है, भारत ने इस जहाज को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। लाइबेरिया के जंडे वाले मर्चंट शिप, MV लीला शिप को बचाने के लिए सिर्फ मार्कोस कमांडो ही तैनात नहीं किये गए, इसमें P-8I टोही विमान भी शामिल रहा, इसमें अमेरिका से ही खरीदा गया MQ-9B प्रेडेटर ड्रोन भी शामिल हुआ ओप्रेशन से पहले ओप्रेशन के दौरान जहाज पर बराबर नजर रखी गए और फिर जब भारत के मार्कोस में MV लीला जहाज पर चड़ाई की, तो जीद भारत की हो ज़िए इस जहाज के आसपास कहीं मतलब पांच-छे धाउज और फिशिंग बोट्स होगे रहे थे, तो उनका भी डिटेल्स होगे रिकॉर्ट किया गया तो इससे उनका confidence था कि pirate attack होँ है और कोई जानकर ही नहीं था कि pirates on board है नहीं है इसके बारे में ज़्यादा information नहीं था क्योंकि crew स्रेडल के अंदर थे और उनको भी ज़्यादा information नहीं था तो इतने में हमने decide कि जिसे second PA tie जाके इसको जो फर्स PA tie है उसको on the spot रिलीव करेगा और उसके बाद एक sea guardian पी जाएगा ताकि वो situation को monitor करे और video अगर हमें रिले कर सके सवाल है कि ऐसी हिम्मत अमेरिका क्यों नहीं दिखा पाया जो इस वक्त लाल सागर में मौजूद होने के बावजूद यमन के हूथी विद्रोहियों से घबराया हुआ है क्या अमेरिका के seal कमांडो भारत के मार्कोस कमांडो से कमजूर है क्योंकि यहां तो मार्कोस कमांडो ने दो घंटे में operation करके दिखाया है भारत ने हर technology और military power का इस्तिमाल करके समुद्रे लोटेरों को डरा दिया भागा दिया अमेरिका तो खुद को सुपर पावर कहता है आखिर उसका केरिया हूथी विद्रोहियों को देखकर लाल सागर से क्यों भाग गया जब घाजा में इसरैल की बंबारी चल रही है जब लिबनान बॉर्डर पर इसरैल और हिजबुल्ला की टककर हो रही है तब हिंद महा सागर के एक पश्यमी कोने में इस सुवक्त तूफान मचा हुआ है हालात बहुत ज़्यादा खराब है और अब यहां युद्ध का ऐसा खत्रा है कि सवाल खड़े होने लगे है कि क्या अमेरिका यमन के हूथी विद्रोहियों से डर गया है यह सवाल इसलिए क्योंकि उसके फैसले तो यही साबित करते है इस वक्त अमेरिका को एश्या के तीन इलाकों में चैलेंज बिन रहा है इस वक्त हूथी विद्रोही लाल सागर में इसरेयल से जुड़े जहासों को टार्गिट बना रहा है इसलिए अमेरिका ने अपनी नौसेना लाल सागर में तैनाद की हुई है यमन के हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि जो भी लाल सागर में अमेरिका के साथ आएगा उस पर हमलाज जरूर होगा हूथी विद्रोहियों के टार्गेट दो है पहला है इसरेल और दूसरा है अमेरिका हूथी विद्रोहियों ने इसरेल के शिप को टार्गेट करना शुरू कर दिया है वो अमेरिका को भी अपना दुश्मन नंबर दू मानता है गूती विद्रोही लगातार इसरैल पर हमला कर रहे हैं वो क्रूज मिसाइल भी फायर कर रहे हैं बैलिस्टिक मिसाइल से भी इसरैल के दक्षने इलाके पर अटेक कर रहे हैं साथ में इसरैल और अमेरिका को लगातार धमकिया दे रहे हैं यमन के हूथी विद्रोहीों ने 15 देशों को ललका रहा है यानि हूथी विद्रोहियों ने 15 देशों से युद्ध लड़ने की तैयारी कर ली है इसमें अमेरिका और इस्रैल के al Wenn और अस्ट्रेलिया है एकैनेडा है बेरीन है यूरॉप के बेलجिया डैन्मा जर्मनि इटली द नीधरलांड और ब्रेटन के अलावा न्यूजिलन्ड है जापान है दक्शिर्पोरिया है और सिंगापूर भी ये अमेरिका को जबाब है जिसने लाल सागर को हूथी प्रूफ बनाने के लिए आपरेशन प्रोस्पेरिटी गार्डियन के शुरबात की है अमेरिका ने जब से इस मल्टी नैशनल फोर्स को बनाने की पहल की है वो हूथी विद्रोहियों के टार्गेट परा गया है और हैरत है कि अब तक वो उनको डराने में नाकाम रहा है हूथी विद्रोहियों ने कह दिया है कि वो अब इन देशों के जहाजों को टार्गेट बना सकता है और ऐसा वो लाल सागर में करेगा ऐसा वो आदेन की खाडी में करेगा ये वो देश हैं जो अमेरिका के उस गडबंधन का हिस्सा बन चुके हैं जो लाल सागर में हूथीवे द्रोहियों के हमले को नाकाम करना चाहते हैं और इसके लिए ये गडबंधन यमन पर हमला करने की भी धमकी दे रहा है। भूथी विद्रोही दिखा चुके हैं कि वो जहाज पर कैसे कबजा करते हैं। वो कैसे इसरेल से जोड़े जहाजों को टार्गेट कर रहे हैं। ये हेलिकॉप्टर वाला ओपरेशन इसका सबूत है। इस हेलिकॉप्टर के पिछले रैंप वाले दर्वाजे पर दो जंडे लगे हैं। एक है यमन का जंडा और उसके नीचे है फिलिस्तीन का फ्लाग। ये लाल सागर है। दुनिया इसे रेड सी के नाम से जानती है। देखिए रेड सी में क्या हुआ। हेलिकॉप्टर किसी तरह जहाज की रफ्तार से रफ्तार मिला कर आगे बढ़ता है। और इस शिप पर उस जगे पहुंचता है जहां ये जहाज पर उतर जाए। लेकिन अचानक इस हेलिकॉप्टर से कमांडो निकलने शुरू हो जाते हैं। जहाज पर हमला होता है और ये कमांडो जहाज पर कबजा करना शुरू कर देते हैं। इस सभी हमलावर जहाज के भृज में दाखिल होते हैं और फिर टूममेमबर हैंडस अप करके हमलावरों के स्कीन के आगे सरेंडर कर देते हैं। शिप के भृज पर कंट्रोल करने के बाद इन हमलावरों का कबजा पाकी जहाज पर होने लगता है। ऐसे हमलों को रोकने में अमेरिका और यॉरप के देश नाकाम साबित हो है अमेरिका सुपर पावर होने के बावजूद हूथी विद्रोहियों का सामना नहीं कर पा रहा यमन के हूथी विद्रोहियों जब किसी जहाज पर कबजा करते हैं या उस पर हमला करते हैं, तो उसे चारों तरब से उनकी स्पीड बोर गेड लेती हैं, और फिर जहास उनके कंट्रोल में आ जाता है। ऐसे में भारत के कमांडो आपरेशन को देखकर अमेरिका सीख सकता है। भारत ने बता दिया है कि जहास पर खब्जा हो, तो कैसे लड़ा जाता है। लेकिन अमेरिका ये हिम्मत हूथी विद्रोईयों के खिलाफ दिखाने में अब तक नाकाम रहा है। और इसका खामियाजा अब इसरेल ही नहीं, पूराई जुरब भगत रहा है। यमन के हूथी विद्रोई, जो घाजा पर इसरेल की बंबारी रुपाने के लिए इसरेल के जहासों या उसके लिए माल ले जा रहे हैं कारगो शिप को टार्गट कर रहे हैं। और अब उन्होंने अमेरिकी नौसेना के जहासों पर हमला करने की कसम खाई है। फिलहाथ, हूथी इसरेल से जुड़े जहाजों को निशाना बना रहे है उन्होंने इसरेल से जुड़े जहाजों के खिलाफ ना सिर्फ हमले किये, बल्किर उनको अग्वाद भी किया है। हमलों ने कई कम्पनियों को माल की आबाजाही रोपने पर भी मजभूर किया है। इसी वज़े से अब कार्गो जहाज अदन की खाड़े और लाल सागर के करीब भी नहीं आना चाहते हैं। यहीं से एशिया की तरफ से यूर्प को रास्ता जाता है। दुनिया की सबसे हम शिपिंग लेन मिसर की स्वेज कैनाल से गुजरती है। अगर इस शिपिंग लेन की तरफ लाल सागर से होता हुआ जारहा रास्ता ब्लॉक हो जाता है। तो यह रास्ता 6,000 किलोमेटर लंबा हो जाएगा। क्योंकि तब समुद्री जहाजों को अफ्रीका का चक्कर लगाकर यूरप पहुचना होगा। अगर इस रास्ता 10,000 किलोमेटर तक जादा हो जाएगा। तीन से पांच दिन का सफर और लंबा हो जाएगा। ज्यादा फासला यानि ज्यादा लागर, ज्यादा वर्ट और कारोबार पूरी तरह चोपड़ यही है यमन के हूथी वे द्रोहियों का ठार्केट क्योंकि वो घाजा में बंबारी का बतला इस्रैल के जहाजों को बना कर करना चाहते हैं और ऐसा उन्होंने करना शुरू भी कर दिया है। ऐसे में भारतीय नौसेना का वीडियो अमेरिका के लिए एक सबक है। ये वीडियो देखकर बाइडन चाहे तो अपनी नेवी को ओरडर दे सकते हैं। 1987 में बने मार्कोस बहुत ही तेजी से उपरेशन करते हैं इन्हें अमेरिका के नेवी सील्स की तर्फ पर ही तयार किया गया था लेकिन हैरत की बात ये है कि आज ये ऐसे ऐसे उपरेशन को अंजाम दे रहे हैं जो खुद अमेरिका लॉंच करने से घबराने लगा है दरसल इस स्वक्त लाल सागर में बहुत आग है इस स्वक्त लाल सागर के आसपास बहुत गुस्सा है इस स्वक्त लाल सागर में वार जून भड़पनी की कदार पर है अकले 48 घंटों के अंदर लाल साकर शमन और इस्रैल के बीच इतनी चिंगारी नजर आ रही है कि पूरा पश्यमेशिया घाजा के बाद दूसरे युद्ध में डूप सकता है घाजा में चल रही जंग के बाद दूनिया में कारोबार के लिहाज से हालात कितने गंभीर हो चुके हैं इसका खत्रा सब महसूस करने लगे हैं इस्रैल ने दुनिया के प्रेशर के सामने जुकने से मना कर दिया है लहाजा अब हूथी विद्रोही जिनकी एरान से बेहत करीबी है उन्होंने इस्रैल के शिप को टार्गेट करने का फैसला किया है वो जानते हैं कि उनके करीब से गुजरती शिपन ले दुनिया की लाइफ लाइफ लाइन है और यहाँ पर हमला करने का मतलब इस्रैल और अमेरिका के गले पर हमला करने जैसा है देखा जाए तो अब लाल सागर में अमेरिका अकेला पढ़ गया है क्योंकि जब अमेरिका घबराया हुआ है तो बाकी छोटे देश कैसे हूथी वे द्रोहियों के एंटिशिप मिसाइल का सामना करेंगे ये सबा अब बाइडन से पूछे जा रहे है अमेरिका ने जब से हूथी वे द्रोहियों को टार्गट किया है उसके दस लड़ाके मार गिराएं तब से कहा जा रहा है कि खून खून हुआ लाल सागर नए वार्सोन में अब मचने वाला है महा बबंडर